आप देख रहे हैं Money Guru, आपके तमाम सवालों के जवाब हम जान रहे हैं मोहित रोचलानी से। मोहित, सवाल हमारे पास मेरठ से जीएस ठाकुर जी का आया है। ये Insurance प्लान एक लेना चाहते हैं तीन करोड़ का। इन्होंने कहा है कि तीन करोड़ या ज्यादा का Insurance प्लान मैं लूं। दो हज़ार एक में इनफैक्ट ये 20 लाख का टर्म प्लान भी ले चुके हैं और जो ये टर्म प्लान है इनके परिवार के लिए फिलहाल काफी इन्हें नहीं लग रहा है। तो क्या इन्हें तीन करोड़ का सर्वाइवल बेनिफिट मैच्योरिटी प्लान लेना चाहिए और क्या दस साल का टर्म प्लान लेना चाहिए? तो इनके सवाल से आपको लगता है कि ये जो इन्होंने फैसला लिया है बेनिफिशियल साबित होगा, क्योंकि 2001 में ऑलरेडी टर्म प्लान ले चुके हैं और तीन करोड़ का और Insurance प्लान लेना चाहते हैं, क्या इसकी जरूरत है वाकई?
हम्म हम्म। सो, सबसे पहले ठाकुर जी की सराहना करना चाहूँगा कि वो सोच रहे हैं कैसे अपने परिवार को सुरक्षित रखें फाइनेंशियल नीड से उनके। इसके अलावा मैं ये बताना चाहूँगा कि जो आप टर्म Insurance प्लान या Insurance जो आप लेते हैं उसका नॉर्मली रिलेशन होता है आपकी इनकम से। और इसके अलावा आप आपका अगर कोई लायबिलिटीज़ हैं, कोई लोन्स हैं, तो उसके बेसिस पे ये डिसाइड करना चाहिए कि आपको कितना टर्म Insurance या टोटल Insurance ज़रूरी है। मोटे तौर पे देखा जाए तो आपकी इनकम का करीब 10 से 15 गुना आपको अपना Insurance करना चाहिए। बट ये मोटे तौर पे है क्योंकि इसके अलावा अगर आपके कोई लोन्स हैं या फिर और अदर लायबिलिटीज़ हैं और क्या एज है आपकी, उसके बेसिस पे डिसाइड होता है।
जी।
तो क्योंकि ठाकुर जी का मुझे इनकम लेवल्स के बारे में नहीं मालूम है, बट अगर इस बेसिस पे वो डिसाइड कर लें कि अपने इनकम के बेसिस पे 10 से 15 गुना उनके पास अगर कवर नहीं है तो डेफिनेटली वो कवर लें। लेकिन इस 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 कवर में टर्म Insurance जैसे वो लेना चाहते हैं, डेफिनेटली मैं सलाह यही दूंगा कि ऑनलाइन टर्म Insurance लें अगर आप बड़े कवर्स लेने जा रहे हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि इन्होंने पहले भी एक टर्म कवर लिया है।
हम्म।
एक तो वो, और इसके अलावा जो वो अदर निवेश करना चाहते हैं अपनी सेविंग्स के लिए, तो मेरी सलाह यही होगी कि इसके अलावा वो you know, या तो यूलिप प्लान में या फिर ट्रेडिशनल प्लान में एक इन्वेस्टमेंट करें और वो इन्वेस्टमेंट you know 10 से 15 साल के लिए करें और उसमें भी जो 10 गुना कवर मिलेगा वो भी ऐड हो जाएगा उनके टोटल जीवन जीवन बीमा में।
All ऑल राइट, ऑल राइट.
तो ये मेरी सलाह होगी उनके लिए।
अगला सवाल जी, अगला सवाल लेते हैं गाजियाबाद से मनीष का। इनफैक्ट रिटायरमेंट प्लानिंग की ये बात कर रहे हैं, बिजनेस फिलहाल कर रहे हैं, सालाना कमाई इनकी एक लाख बीस हजार रुपए है। अब रिटायरमेंट प्लानिंग क्योंकि करना चाहते हैं तो रिटायरमेंट के बाद डेढ़ लाख रुपए सालाना चाहते हैं, तो अपना एक गोल कैसे पूरा कर सकते हैं?
दोस्तों मनीष जी को फिर से मैं you know उनकी सराहना करना चाहूँगा कि उन्होंने अभी से सोचना चालू किया रिटायरमेंट के लिए। रिटायरमेंट में एक्चुअली दो तरह के फेजेस होते हैं। पहला फेज होता है एक्यूमुलेशन फेज, कि आप रिटायरमेंट की जो आपकी एज है नॉर्मली 60 साल ली जाती है, तो उस समय तक आप कितना जमा कर सकते हैं वो होता है एक्यूमुलेशन फ़ेज़ और उसके बाद रिटायरमेंट के बाद जो आपको पेंशन या एनुइटी मिलती है वो होता है दूसरा फ़ेज़ जिसमें जब तक आप जीवित रहेंगे रिटायरमेंट के बाद आपको वो पेंशन इनकम मिलने लगेगी।
ऑल राइट
तो इसलिए बहुत ज़रूरी है पेंशन प्लान लेने के लिए कि आप अक्यूमुलेशन फ़ेज़ जितना जल्दी हो सके उतना स्टार्ट करें। जैसा कि मनीष जी चौंतीस साल के हैं तो उनके पास करीब 26 साल और हैं 60 साल के लिए, तो 26 साल ये एक एक पेंशन प्लान ले सकते हैं जिसमें वो अक्यूमुलेट कर सकते हैं अपनी जितनी भी इनकम और जितना भी वो प्रीमियम दे सकते हैं।
जी। हम्म।
और उसके बाद 60 साल के बाद जो उनको रकम चाहिए, जो करीब डेढ़ लाख का उनको उनको पेंशन चाहिए साल भर की, तो तकरीबन अगर वो हर साल तीस से पैंतीस हज़ार रुपये अगर सेव कर सकें और छब्बीस साल के लिए, तो उसके बाद जो उनका टोटल अक्यूमुलेटेड मनी हो जाएगा करीब 16 से 18 लाख, और इसके बेसिस पे करीब डेढ़ लाख का सालाना उनको पेंशन मिल सकता है।
All right
लेकिन अगेन मेरी ये सलाह रहेगी कि ये बीच-बीच में एक बार देख लें कि इन्फ्लेशन के हिसाब से क्या उनको अपनी इस पेंशन नीड्स को असेसमेंट करना चाहिए या नहीं,
absolutely टाइमली टाइमली इसको देखे असेस करें, वो बेटर रहता है किसी भी फाइनेंशियल प्लानिंग में और खासतौर पर रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए।
देखना चाहिए।
अगला सवाल लेते हैं जल्दी से नोएडा से हरीश का। इनफैक्ट बेटी का भविष्य भी सुरक्षित करना चाहते हैं, ये काफी अच्छा गोल इन्होंने सेट किया है। इनकी पत्नी और बेटी के लिए अब कौन सा प्लान ले ये जानना चाह रहे हैं, और इनफैक्ट शायद चाइल्ड प्लान इनके लिए बेटर साबित हो सकता है क्या?
सो चाइल्ड प्लान्स डेफिनेटली एक you know अच्छा प्रोडक्ट है जिसमें uh, आप अपने बच्चे की भविष्य की ज़रूरतों का ख्याल रख सकते हैं। और इसके अलावा अगर ये प्लान चल रहा है और बीच में आपको अगर कुछ हो जाता है तो एक मुश्त रकम भी आपको मिलती है, और इसके अलावा ये प्लान भी चलता रहता है सो दैट आपके बच्चे के भविष्य की जितनी भी ज़रूरतें हैं वो भी पूरी हो सकें। सो चाइल्ड प्लान डेफिनेटली एक बहुत अच्छा डिसीजन होगा इस, इसको इनके लिए।
ऑल राइट, और बहुत क्विकली अगर टर्म प्लान ये ले और चाइल्ड प्लान के बीच में अगर हम एक चूज करना चाहें इनके केस में, तो कौन सा बेटर रहता है और कौन सा बेनिफिशियल रहेगा लॉन्गर टर्म के लिए?
जी देखिए, मेरे ख्याल से एक कॉम्बिनेशन लेना ज़रूरी है। टर्म प्लान जो है वो सिर्फ एक मुश्त रकम जब आप नहीं रहते हैं देता है, लेकिन चाइल्ड प्लान जो है बाद में आपकी जो बच्चे की फ्यूचर ज़रूरतें आती हैं, टर्म जब प्लान ख़त्म होता है तो वो भी ज़रूरतें पूरी करता है। तो मेरे ख्याल से अगर एक एक कॉम्बिनेशन टर्म और चाइल्ड प्लान का लें तो मेरे ख्याल से इनकी दोनों ज़रूरतों यू नो का सॉल्यूशन मिल सकता है इनको।
All right, thank you so much Mohit Rochlani हमारे साथ आज के इस Money Guru स्पेशल शो में जुड़ने के।